हेलो गाइज, मैं पंकज पालीवाल लेकर के आ गया हूं आपकी most requested video An Actor's Prepare by Konstantin Stanislavsky की हिंदी ट्रांसलेशन, वो भी लाइन टू लाइन। एक लाइन इंग्लिश में जो है उसको मैं पढ़ूंगा और उसके बाद हिंदी, हिंदी में ट्रांसलेट करके आपको बताऊंगा। इसमें मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये जो वीडियो है ये मैं इस टाइप की मतलब पूरी सीरीज़ बनाऊंगा। इस पूरी सीरीज़ में मैंने क्या किया है, इसके अंदर 16 चैप्टर्स हैं, तो मैं इन 16 चैप्टर्स को एक एक करके वीडियो में बनाऊंगा और 16 चैप्टर यानी कि 16 वीडियो, और ये पूरी सीरीज़ आपको इसकी जो प्लेलिस्ट होगी वो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, आप वहाँ पर जा कर के देख सकते हैं। और ये जो वीडियो होगी ये मंडे और फ्राइडे, ये दो दिन में मैं पोस्ट करूंगा। जैसे मान लो चैप्टर 1 मैं इस फ्राइडे को पोस्ट कर रहा हूं, तो चैप्टर 2 जो होगा वो मंडे को करूंगा, फिर चैप्टर 3 फ्राइडे, फिर चैप्टर 4, ऐसे करके। और उसके बीच में भी मेरी कुछ वीडियोज़ आती रहेंगी एक्टिंग से रिलेटेड, वो भी आप देख सकते हैं। साथ ही मैंने काफ़ी सारी ऐसी वीडियो बना रखी हैं जिनको आप अगर एक्टिंग की टिप्स चाहिए तो वो भी, मूवी के सजेशन चाहिए वो भी, चाहे आपको बुक्स के सजेशन चाहिए हो वो भी, इस टाइप की वीडियोस भी मैंने काफ़ी बनाई हुई हैं, वो आप मेरी प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हो चैनल की। साथ में ऊपर आई बटन आएगा उसमें भी आप देख सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। मतलब आप, आप अगर थोड़ा सा भी 1% भी इंटरेस्टेड होगे वीडियो देखने में तो आपको मिल ही जाएगी, क्योंकि आजकल यूट्यूब ने काफ़ी अच्छा कर दिया है, वो आपका कंटेंट दिखाता रहता है जो लोग इंटरेस्टेड होते हैं। तो बिना किसी बकवास के अब हम स्टार्ट करते हैं लाइन टू लाइन पढ़ना। तो जो हमारा पहला चैप्टर है उसका नाम है दी फर्स्ट टेस्ट, मतलब कि पहला इम्तिहान। चलिए, और मेरी जो हिंदी है थोड़ी सी ख़राब है और इंग्लिश भी ख़राब है, तो थोड़ा सा देख लेना। तो इसमें स्टार्ट करते हैं, देखिए आप, ये रहा। इसमें बोलता है we were excited as we waited for our first lesson with the director Tortsov today. इसका मतलब ये है कि हम लोग बहुत एक्साइटेड थे और इंतज़ार कर रहे थे कि हमारा पहला लेसन स्टार्ट हो, और वो जो डायरेक्टर है वो डायरेक्टर का नाम है टॉर्सोव। अब उसके बाद है but he came into our class only to make the unexpected announcement that in order to become better acquainted with us. लेकिन वो हमारी क्लास में आए, वो भी एक जो हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था उस अनाउ-, अनाउंसमेंट के साथ कि वो हमारे साथ कुछ भी स्टार्ट करने, मतलब प्ले स्टार्ट करने से पहले वो हमारे से अच्छे से जुड़ना चाहते हैं, जानना चाहते हैं हमारे बारे में। He wished us to give a performance in which we should act bits from plays chosen by us. इसका मतलब ये है कि जो भी प्ले हमें पसंद आए हैं उन प्ले के हम कुछ सीन, कुछ मोनोलॉग को हम ले करके उनको हम, अ, यहाँ पे दिखाएं, मतलब परफॉर्म करें हम उसको। उसके बाद है his purpose is to see us on stage against the background of scenery, in makeup, in costume, behind footlights with all the accessories. उनका पर्पस ये था कि वो हमें देख पाएँ कि हम बैकग्राउंड में कैसे रहते हैं, मेकअप में कैसे हम अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, कॉस्ट्यूम में हम, हम कैसी बॉडी लैंग्वेज रखते हैं, कैसा फील करते हैं, बिहाइंड फुट लाइट्स हम कैसा लगेंगे जो लाइट्स लगी होती हैं स्टेज के अंदर आपने देखी हो तो, और सारी एसेसरीज जब हमारे पास होंगी थिएटर की तो हम उस टाइम कैसे अपने आप को प्रेजेंट करेंगे, क्या करेंगे, हम नर्वस होंगे, क्या होंगे, ये सब देखने के लिए। फिर उन्होंने कहा only then said he will it be possible to जज our dramatic quality. उन्होंने बोला कि जब भी अगर ये सब मैं देखूँगा तभी मैं जज कर पाऊँगा कि आप लोग कितना अच्छा इस ड्रामेटिक आपकी जो क्वालिटी है वो कितनी अच्छी है, मतलब एक्टिंग से रिलेटेड आपको क्वालिटी कितनी अच्छी है। At first only a few favoured the proposed test, मतलब स्टार्टिंग में कुछ लोगों ने ही कहा कि हमें ये करना चाहिए, उसके पॉजिटिव रिस्पॉन्स में थे, और बाकी लोग डरे हुए थे, नर्वस होंगे इसलिए मना कर रहे थे। Among these were a stocky young fellow Grisha Govorkov, और इन्हीं के बीच में एक, एक जवान, मतलब एक एनर्जेटिक एक लड़की थी जिसका नाम था Grisha Govorkov, who had already played in some small theatre, a tall beautiful blonde called Sonia Velyaminova. मतलब कि एक और लड़की थी जो, जिन्होंने थोड़ा बहुत थिएटर किया था, लंबी थी, खूबसूरत थी, ब्लॉन्ड, मतलब ब्लॉन्ड कलर जो होता है, and a lively nosy chap named Vanya Vuikstov. मतलब एक और था जिसकी चपटी सी नाक थी, उसका नाम ये था। ये जितने भी नेम्स हैं ये बहुत डिफिकल्ट हैं क्योंकि ये रशियन, मतलब रशियन लोगों के हैं। ये मॉस्को में थिएटर है, उसमें उसकी कहानी है। Gradually we all became accustomed to the idea of the coming tryout. The shining footlights grew, grew more tempting and the performance soon seemed interesting, useful, even necessary. Starting में हमें बहुत ही शर्म आ रही थी और हमें ये आइडिया बहुत ही ख़राब लग रहा था, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता गया और हम फुटलाइट्स के पास गए, हम परफॉर्मेंस करते रहे, तो हमें बहुत मज़ा आने लगा। हमें लगा ये बहुत यूज़फुल है और हमें लगा कि ये बहुत ज़रूरी भी है। In making our choices I and two friends, मतलब अपनी चॉइस में मैं और मेरे दो friend Paul Shustov and Leo Pushchin were at first modest, मतलब हम लोगों को सबसे पहला मौका मिला। We thought of vaudeville और लाइट कॉमेडी, हमने सोचा कि हम कुछ लाइट कॉमेडी टाइप या थोड़ा कॉमेडी टाइप का कुछ करते हैं। But all around us we heard great names pronounced Gogol और, मतलब वही तीन चार नाम हैं। हम, मतलब इनका कहने का मतलब है हम कुछ हल्का सा सोच रहे थे और लोग बड़े-बड़े जो एक्टर्स थे उनका नाम ले रहे थे। Incomparability we found that we had stepped ahead in our ambitions and would play something romantic in costume in verse. उसके बाद उसने सोचा कि हमें ना कुछ ऐसा करना चाहिए जो बहुत एम्बिशियस लगे, जिसको प्ले करने में कुछ रोमांटिक भी हो और कॉस्ट्यूम के साथ और कुछ गाने के साथ, म्यूज़िक के साथ हम उसको प्ले करें।
I was tempted by the figure of Mozart, Leo by that of Salieri. मतलब मैं चाहता था कि मैं मोज़राट का, मोज़राट का जो, अ, एक्टिंग है, मतलब जो प्ले में वो किया है वो करूँ। लियो चाहता था कि वो सलेरी का करे, पॉल चाहता था डॉन कार्लोस का। Then we began to discuss Shakespeare, हमने फिर डिस्कस करने लगे शेक्सपियर के बारे में। And my own choice fell on Othello. उसके बाद मेरी जो चॉइस है वो ओथेलो में पड़ गई है, मतलब चली गई है। ओथेलो जो है एक प्ले है, बहुत ही बढ़िया प्ले है, आप लोग उसे पढ़ना और अगर आपको करने का मौका मिले तो करना भी, बहुत बहुत शानदार है। When Paul agreed to play Iago, जब पॉल ने एग्री कर लिया लेगो प्ले करने का करेक्टर, एवरीथिंग वॉज डिसाइडेड, सब डिसाइड हो चुका था। As we leaving the theatre we were told that the first rehearsal was fixed for the next day. तो उन्होंने फिक्स कर लिया कि जो हमारी पहली रिहर्सल होगी वो अगले दिन होगी। When I reached home late I took my copy of Othello, settled myself comfortably, comfortably on the sofa, opened my book and began to read. मैं घर पहुंचा लेट, उसके बाद मैं ओथेलो की मैंने जो कॉपी थी वो उठाई, उसके बाद मैं कंफर्टेबल होकर सोफे पे लेट गया और मैंने बुक को पढ़ना शुरू कर दिया। Hardly had I read two pages when I seized the with the desire to act. मैंने दो पेज ही पढ़े थे और मेरे को लगा कि मुझे ना ये एक्ट करना चाहिए अभी। In spite of myself, my hand, my arms, legs, face, facial muscles and something inside me all begin to move. एकदम से ही पता नहीं कैसे मेरे हाथ, पैर और मेरे मसल्स, मेरे एक्सप्रेशन सब अपने आप चलने लग गए, चालू हो गए, मतलब उसके अंदर वो फीलिंग आने लग गई एक्ट करने की। I disclaimed the text suddenly. I discovered a large ivory paper cutter. उसके बाद जैसे ही मैं वो पढ़ रहा था, मैंने देखा कि एक पेपर कटर रखा हुआ था बड़ा सा। I stuck into my belt like a dagger. My fuzzy bath towel served a white head cloth. मतलब मैंने उसको एक बेल्ट की तरह यूज़ किया। उसके बाद मैंने एक अपने टावल से हेड क्लोथ बना लिया। Out of my sheets and blankets I made a kind of shirt and gown. मैंने अपनी शीट्स और ब्लैंकेट की मदद से पूरा अपना गाउन और पूरा अपनी शर्ट बना दी, जैसे कि ओथेलो प्ले में एक सोल्जर की थी। My umbrella was present to my service but I had no shield. मैंने अम्ब्रेला को एक तलवार की तरह यूज़ कर लिया था, लेकिन मेरे पास कोई शील्ड नहीं थी। शील्ड को जो गोल सी होती है पकड़ते हैं, मुझे हिंदी में नहीं पता क्या कहते हैं उसको। Here it occurred to me that in the dining room which adjoined my room there was a big tray. मैंने, मुझे याद आया कि मेरी जो डाइनिंग रूम है वहाँ पर एक बिग ट्रे रखी हुई है। With the shield in my hand I felt, उसको मैंने शील्ड बना लिया और जब मैंने उसको पकड़ा तो मुझे लगा कि एक मैं योद्धा हूँ, वॉरियर हूँ। Yet my general aspect was modern and civilised. लेकिन मेरा जो जो मेरा दिखने में था वो सिविलाइज था। Wherever Othello was African, मैं थोड़ा शहरी टाइप का लगता था, जबकि ओथेलो जो था रियल में जो उसने लिखा था शेक्सपियर ने अपने प्ले में, वो थोड़ा अफ्रीकन ओरिजिन का था। And must have something suggestive primate life, perhaps a tiger in him. और उसकी जो दिखने में होता है ना, जैसे टाइगर की तरह दिखता था, ऐसा ऐसा बोलते थे, मतलब ऐसा लिखा था उसने उस प्ले में। In order to recall, suggest and fix the walk of an animal, I began whole new set of exercises. जैसे कि मैंने बताया कि उसको देख के लगता था टाइगर जैसे, तो मैंने एक एनिमल की तरह अपनी फिक्स वॉक डालने लगी, जबकि मैं शेर की तरह चल रहा हूँ, और मैंने एक नई तरह की एक्सरसाइज ईजाद कर दी, मतलब कि बना दी, तैयार कर दी। Many of these movements I felt to be in a high degree successful. और मोस्ट ऑफ द जो उसके मूवमेंट थे, जो उसके मूवमेंट्स को पता नहीं हिंदी में क्या कहते हैं, मूवमेंट्स वैसे पता होगा आपको क्या कहते हैं, वो बहुत ही सक्सेसफुल थे। I had worked almost five hours without noticing the passage of time. मुझे पता भी नहीं चला और मेरे पाँच घंटे खत्म हो गए। To me this seem to show that my inspiration was real. इससे मुझे पता लगा कि मेरा जो इंस्पिरेशन है वो रियल था। पहले पार्ट का पहला जो पॉइंट है वो खत्म हो गया। अब दूसरा point, I awoke much later than usual. मैं लेट उठा रोजाना से। Rushed into my clothes and dashed into my theatre. और मैंने फटाफट कपड़े पहने और मैं भाग गया थिएटर के लिए। As I went into the rehearsal room where they were waiting for me. जैसे ही मैं रिहर्सल रूम में पहुंचा, मैंने देखा कि वो लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं। मैं बहुत ही शर्मिंदा था और मैंने सॉरी के बदले एक बहुत ही केयरलेस जवाब दिया। I seem to be a little late. The assistant director looked at me long time and finally said, मैंने बोला कि मैं थोड़ा सा, मुझे लगता है कि मैं थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ। इतने में डायरेक्टर ने देखा और मुझे मुझे देख करके बोला, we have been sitting here waiting, our nerves on edge, angry, and it seems I am a little late. वो बोलता है कि हम यहाँ पर बैठकर तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं, गुस्से में हैं, हम बहुत ही एक्साइटेड हैं प्ले करने के लिए और बैठे हुए हैं लेकिन शांत, और तुम कह रहे हो कि ये एक मैं थोड़ा सा लेट हो गया मुझे लगता है। We all came here full of enthusiasm for the work waiting to be done and now thanks to you the mood has been destroyed. हम बहुत ही एंथुजियाज्म, मतलब बहुत ही एक एनर्जेटिक तरीके से आए थे इस प्ले को, प्ले, प्ले की रिहर्सल करने, और तुमने वो जो मूड है वो ख़राब कर दिया है। To arouse a desire to create is difficult. अपने अंदर डिज़ायर क्रिएट करना, किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ के लिए डिज़ायर क्रिएट करना बहुत मुश्किल है और उसे मारना बहुत ही आसान है। If I interfere with my own work, अगर मैं अपने काम के साथ ही इंटरफेयर करूं, it is my own affair, but what right have I told you about work whole group. अच्छा, मैं अगर अपने काम के लिए करता हूं कुछ भी, अपने काम में जहाँ पे सिर्फ मैं इन्वॉल्व हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पर पूरी टीम इन्वॉल्व है। The actor no less than the soldier must be subjected to iron discipline. एक actor एक सोल्जर की तरह होता है जिसे कि पूरे डिसिप्लिन में रहना चाहिए। फॉर दिस फर्स्ट ऑफेंस, ये पहले उसकी गलती के लिए he would limit himself to a reprimand and not enter it on the written record kept of students, but that I apologize immediately to all. ये मेरी जो मेरी गलती थी इसको उन्होंने रिकॉर्ड में नहीं रखा, लेकिन मुझे बोला और मैंने उनसे सॉरी भी मांगी और उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया। लेकिन उन्होंने फ्यूचर में रखा, उन्होंने मेरे को एक पनिशमेंट दी थी जिसमें था कि मुझे appear at rehearsal a quarter, मतलब मुझे पैंतालीस मिनट पहले जाना पड़ेगा जब भी रिहर्सल होगी उस दिन, पैंतालीस मिनट पहले पहुंचना होगा, इवन आफ्टर माई अपोलॉजी, जबकि मैंने माफ़ी मांग ली थी, उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया तब भी। But he said the first rehearsal in an event in an artist life and he should retain the best possible impression of it. पहली रिहर्सल जो होती है एक किसी भी आर्टिस्ट की ज़िंदगी में वो बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो उसका इंप्रेशन हमेशा अच्छा पड़ना चाहिए। ऐसे हमें सबसे बढ़िया तो यही सीखने को मिला कि कभी कोई काम मिलता है तो भाई वहाँ पर डिसिप्लिन होकर के टाइम से पहले पहुँच जाओ, टाइम से लेट तो बिल्कुल मत जाना, क्योंकि एक तो आपकी पहली रिहर्सल वैसे ही है, आपको सलमान खान शाहरुख खान तो नहीं। Today's rehearsal was spoiled by my carelessness. आज की रिहर्सल ख़राब हो गई मेरी लापरवाही की वजह से। Let us hope that tomorrow will be memorable. मैं उम्मीद करता हूँ, मैं आशा करता हूँ कि कल का जो दिन है वो बहुत ही यादगार हो। The evening I intended to go bed early because I was afraid to work on my role. मैं अगली मतलब उसी शाम मैं जल्दी बेड में सोने चला गया क्योंकि मेरे को डर था कि कहीं मैं अपने काम को ना कर पाऊँ, मतलब मैं रिहर्सल में लेट ना हो जाऊँ। But my eye fell on a cake of chocolate, और जैसे ही मैं सोने वाला था ऐसे ही मेरी आँख पड़ी एक चॉकलेट केक पे। I melted with some butter and obtained a brown mess. मैंने उसको एक बटर के साथ उसको मैश किया, मतलब मैंने उसको कुछ भी मतलब मिक्सी में ग्राइंडर में कुछ भी वो करके बना दिया। It was easy to smear it on my face and make myself into a Moor. As I sat in front of my mirror I admired at the length of flesh of my teeth. उसको मैंने अपने चेहरे पे लगा दिया और उसके बाद मैं मिरर के सामने खड़ा होकर के देखने लगा अपने दांत को। I learn how to show them off and how to turn my eyes until the white showed. In order to make the most of my makeup I had to put on my costume. अब मुझे अपना पूरा मेकअप करने के लिए, सॉरी अपना मतलब करेक्टर में जाने के लिए मुझे को सिर्फ कॉस्ट्यूम की ज़रूरी थी और, और बस मुझे एक्ट करना था क्योंकि मेकअप तो मैंने कर लिया था। जैसे कि एक, एक वॉरियर के यहाँ पर होता है कुछ काला काला सा लगा रहता है, तो वही उसने किया क्योंकि चॉकलेट केक काला होता है तो उसने ऐसे ऐसे करके लगा लिया ताकि वो थोड़ा वॉरियर वाली फीलिंग आए, ठीक है ना। कॉस्ट्यूम की जरूरत है और एक्ट करना है। But I didn't invent anything new, लेकिन मैंने कुछ नया नहीं किया। I merely repeated what I had done yesterday. मैंने वही किया जो मैं कल कर रहा था। And now it seem to have lost in its point. लेकिन अब मुझे लग रहा था कि जो मैं कल कर रहा था वो मेरे को अब अच्छा नहीं लग रहा था। However I did think I had gained something in my idea of how Othello ought to look. हाँ, लेकिन मुझे ये ज़रूर पता लग गया था कि ओथेलो कैसा दिखेगा, ये इसका मेरे को आइडिया हो गया था। उसके बाद आता है थर्ड, इसमें पॉइंट है टोटल, नाइन पॉइंट्स है, मैं फटाफट इसको अब फिनिश करता हूँ। Today was our first rehearsal, हमारी पहले रिहर्सल थी आज। I arrived long ahead of time, मैं बहुत जल्दी आ गया था। The assistant director suggested that we plan our own scenes and arrange the properties. उसने कहा कि हमें प्लान करना है, हम सब लोगों को प्लान करना है अपने अपने सीन और अरेंज करना है प्रॉपर्टीज़ को। Fortunately Paul agreed to everything I proposed. Fortunately जो पॉल है उसका, उसका जो पार्टनर है वो, वो सब कुछ करने के लिए एग्री हो गया जैसा उसने कहा। As an Iago interest him, क्योंकि उसको लेगो का जो करेक्टर है वो बहुत अच्छा लग रहा था। For me the externals were of great importance. मेरे लिए जो एक्सटर्नल होता है, जैसे हम बोलते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल, तो इसको acting में वो इंटर, इसका जो एक्सटर्नल पार्ट है बहुत अच्छा लग रहा था। उसे लग रहा था कि इंपॉर्टेंट यही है कि ओथेलो दिखा कैसे, फील कैसा करे ये नहीं, जो कि एक बहुत बड़ी गलती होती है अच्छे actor की। They must remind me of my own room, और मुझे ऐसा ही लगना चाहिए कि मैं अपने कमरे में हूँ ना कि थिएटर में हूँ। Without the setting I could not get back my inspiration, क्योंकि जब तक मेरे को ऐसा नहीं लगेगा कि मैं अपने कमरे में हूँ मेरे को वो इंस्पिरेशन नहीं मिल पाएगी, जो मोस्टली होता है जब ऑडिशन देने जाते हैं हम तो घर पे तो हम अच्छा एक्ट करते हैं, लेकिन हम जब स्टूडियो में पहुँचते हैं तो हम उतना अच्छा नहीं कर पाते। उसका रीज़न यही होता है क्योंकि हम अपने घर में कंफर्टेबल होते हैं, वहाँ जाकर हम कंफर्टेबल नहीं होते। इस बुक में, ये बुक अब मान लो अगर आप पढ़ लोगे ना, आपके 99% डाउट तो वैसे ही खत्म हो जाएंगे, क्योंकि इस बुक में आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब है। जब मैं ये पढ़ रहा था ना फर्स्ट टाइम, मेरे को लगा यार मैं तो यही सोचता हूँ, साला यही लिखा है इसमें, तो इसीलिए मैं पढ़, पढ़ के बता रहा हूँ। अगर पॉसिबल नहीं हुआ तो मैं फर्स्ट पार्ट को भी 2 पॉइंट में बना दूंगा, इस, इस पार्ट में 5 पॉइंट, अगले पार्ट में 4 पॉइंट, ठीक है ना। उसके बाद Paul already knew the whole of his role by heart, उसको अपने बिल्कुल अच्छे से याद था उसका जो रोल है। But I had to read my lines out of the book, लेकिन मुझे अपनी लाइंस बुक में पढ़ के देख करके पढ़नी थी, बोलने थे डायलॉग्स। Or else get my opportunity to my astonishment the word did not help me. वो कह रहा है कि लेकिन जो भी मैं बोल रहा था वो मेरी मदद नहीं कर पा रहे थे। In fact they bothered me, बल्कि मैं जो बोल रहा था वो मुझे बहुत ही इरिटेट कर रहा था, परेशान कर रहा था। So that I should have prefer to do without them entirely, इसीलिए मैं सोच रहा था कि मैं इसको करूँ बिना डायलॉग्स के, और to cut the number of number in half, या फिर मैं आधे आधे में काट लूँ। Not only the words but also the thoughts, सिर्फ वर्ड्स ही नहीं लेकिन जो वो सोच रहा है कैरेक्टर वो भी। Of the poet were foreign to me, क्योंकि वो पोएट तो था वो फॉरेन, फॉर, फॉरेनर था उसके लिए, मतलब बाहर का था। Even the action as outline tended to take away from me that freedom which I had felt in my own room. और साथ ही साथ जो मैं एक्शन वहाँ पे कर रहा था अपने रूम पर, वो भी मेरे गायब हो चुके हैं, पता नहीं क्यों, क्योंकि मैं जो रूम में कर रहा था वो बहुत अच्छा कर रहा था, यहाँ पे मैं वो कर नहीं पा रहा हूँ। Worse than that, I didn't, I didn't, I didn't realize my own voice. और उससे ही बुरा ये हुआ कि मैं अपनी खुद की आवाज़ भी पहचान नहीं पाया। Besides, neither the sitting nor the plan which I had fixed during my work at home would Harmonise with the playing of Paul. अब ना मुझे समझ में आ रहा था कि मैं कहाँ बैठा हूँ, ना मैं प्लान कर पा रहा था कि मैं क्या करूँ, और जो भी उसकी प्लानिंग थी इसको लेकर के, इस, इस रोल को लेकर के, इस सीन को लेकर के जो उसने घर पे करी थी वो सब फेल हो चुकी थी। उसे समझ में नहीं आ रहा था मुझे कैसे प्ले करना है। फॉर एग्जाम्पल, इसने एग्जाम्पल भी दिया है, how could I introduce into a comparatively quiet scene between Othello and Iago those flashes with my teeth rolling of my eyes which were to get me into my part. तो उसने एग्जाम्पल किया जैसे कि मैं कैसे इंट्रोड्यूस करूं अपने आप को इस सीन के अंदर कि ओथेलो और लो-, लेगो जो हैं वो कैसे मिल रहे हैं, उनके आपस में आंखें कैसे मिल रही हैं, वो क्या बोल रहे हैं, या फिर कौन से पार्ट को अपने, कौन से पार्ट को इंट्रोड्यूस करा रहे हैं पहले। जैसे कि अगर दो कैरेक्टर मिलते हैं, अगर आप जब करने जाओगे ना तो ये सब चीज़ें उस टाइम पे ध्यान आती हैं, और उस टाइम पे जब ध्यान आती है ना तो आपको जो करना होता है वो आप भूल ही जाते हो। जैसे मान लो मैंने प्लान किया कि मेरे को यार ऐसे जा करके उससे हाथ मिलाना है, उसकी, उसके मतलब उसके फेस पे देखना है, फिर उसकी मतलब जो, आ, उसकी तलवार है उस पे देखना है, या फिर शील्ड पे देखना है, या फिर उसके हॉर्स पे तो हॉर्स पे देखना है। ये सब हम प्लान कर सकते हैं, लेकिन ये सब फेल हो जाता है जब हम सिचुएशन में जाते हैं। इसीलिए जब वहाँ पर वही काम आता है जो आप ऑन द स्पॉट करते हो, जो आप फील करते हो। इसीलिए एक्सटर्नल से ज़्यादा इंटरनल इंपॉर्टेंट होता है एक actor के लिए, अच्छे actor के लिए। अब वो कैसे कैसे होगा वो सब इस बुक में है, ठीक है ना। अब देखो क्या होता है। Yet I could not break away from my fixed idea of how to act the nature I convinced of as savage, nor even from the setting I had prepared. मतलब मैं यही नहीं सोच पा रहा था कि मेरे को कैसे क्या करना है, कैसे ते-, अच्छा ये मैंने पढ़ दी line. Perhaps the reason was that I had nothing to put in its place. I had read the text of the role by itself. I had played the character by itself without relating the one to other. The word, the words interfered with the acting and the acting with the words. Hmm. तो वो कह रहा है कि जब मैं ये प्ले कर रहा था तो मुझे ऐसा लगा कि जो मैं बोल रहा हूँ तो मैं एक्टिंग नहीं कर पा रहा हूँ, जब मैं एक्टिंग कर रहा हूँ तो मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। मतलब सिंपल सी बात यह है कि अगर आप सीन में कुछ सोच रहे हो तो आप डायलॉग नहीं बोल पा रहे हो, आप डायलॉग बोल पा रहे हो तो आप सोच नहीं पा रहे हो। लेकिन रि-, रियल लाइफ में क्या होता है, आप अगर किसी से बात कर रहे हो तो आप सोच भी रहे हो और बात भी कर रहे हो, और बिल्कुल दोनों चीज़ सही हो रही है, सोच भी सही रहे हो, बात भी सही कर रहे हो। लेकिन जब एक्टिंग करते हैं तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन आप जब डीपली करोगे, अच्छा करोगे, लोगों को अच्छा भी लगेगा। जैसे कि नवाजुद्दीन हो गया, अमित त्रिपाठी हो गया, सॉरी पंकज त्रिपाठी हो गया, ये लोग जो करते हैं ये लोग ऐसा ही करते हैं, सोचते भी हैं और बोलते भी वही हैं, इसीलिए इनकी एक्टिंग हमें बहुत अच्छी लगती है। लेकिन ये करना बहुत ही मुश्किल होता है, वो भी इसमें बताया जाएगा कि कैसे कैसे आपको करना है, ठीक है ना। उसके बाद है when I worked at home today I still went over the old ground without finding anything new.
जब मैं घर पहुंचा तो मैंने फिर वही किया जो मैंने दो दिन पहले किया था। Why do I keep on repeating the same scenes and methods. अब वो खुद से पूछ रहा है कि मैं बार बार सेम चीज़ क्यों रिपीट कर रहा हूँ, सारे सीन और मेथड सब same. Why is my acting of yesterday so exactly like today's and tomorrow. क्यों मेरी एक्टिंग जो मैंने कल करी थी वो आज की तरह और कल जो करूँगा उसकी तरह ही हो रही है। Has my imagination dried up. क्या मेरी सोचने की क्षमता, इमेजिनेशन बहुत ज़रूरी होती है actor के लिए, वो ख़त्म हो चुकी है। और have I no reserves of material, या फिर मेरे पास कोई चीज़ें ही नहीं बची जिनका यूज़ करके मैं कुछ एक्ट कर पाऊँ। Why did my work in the beginning move along so swiftly and then stop at one spot. ऐसा क्यों हुआ कि स्टार्टिंग में तो मेरे को मेरा जो सारा सीन था, मेरा जो सारा काम था बहुत आसानी से बहुत बढ़िया मक्खन की तरह हो गया, अब मुझे इतनी प्रॉब्लम आ रही है, एक स्पॉट पे आके, एक जगह पे आके मैं फिक्स हो चुका हूँ, ऐसा क्यों हो रहा है। As I was thinking things over, some people in the next room gathered for tea. जबकि मैं ये सोच रहा था कि ऐसा ऐसा क्यों हो रहा है, कुछ लोग अगले वाले रूम में मिले और वहाँ पे चाय पी रहे थे। In order to attract attention to myself I had to move my activities to a different part of my room. अब क्योंकि लोगों की मैं जो एक्टिविटी कर रहा हूँ, जो मैं बोल रहा हूँ, जो मैं सोच रहा हूँ, वो दूसरों तक ना पहुँचे, इसीलिए मेरे को दूसरे रूम में जाना था और वो भी जितना आराम से हो सके उतना आराम से बोल, बोलना था, जो कि मैं सुन ना पाए लोग मुझे, मैं अपने आप ही करता रहूँ। To my surprise by this these little changes my mood was transformed. और इसके बाद जो मेरा मूड था वो बिल्कुल ही चेंज हो गया। I discovered a secret, मेरे को एक सीक्रेट पता लगा, not to remain too long at one point, कि मुझे एक पॉइंट पर बहुत देर तक नहीं रुकना है। Forever repeating the too familiar, मतलब कि सेम चीज़ पर मुझे अटके नहीं रहना है, मुझे कुछ ना कुछ अलग करते रहना है। और ये उसको सीक्रेट पता चला। At today's rehearsal from the very start I began to improvise. मैंने स्टार्ट कर दिया, मैंने सोच लिया था कि मेरे को कुछ नया करना है, तो उसने इम्प्रोवाइज़ करना शुरू कर दिया। इम्प्रोवाइजेशन के ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, वो भी आप देख सकते हैं। तो इम्प्रोवाइज़ करने लगा। Instead of walking about I sat on a chair. मैंने घूमने की बजाय सोचा कि मैं एक चेयर पे बैठ जाता हूँ। एंड प्लेड विदाउट जेस्चर्स, मैंने बिना कुछ भी हाथ वाथ का हिलाए हुए, यूज़ करे हुए, और मूवमेंट, ग्रेमेज और रोलिंग आईज, बिना हाथ को घुमाए हुए, बिना बॉडी को हिलाए हुए, बिना आंखों को घुमाए हुए मैंने सोचा कि मैं इस, इस, इस सीन को करता हूँ। What happened, immediately I become confused. क्या हुआ, एकदम से मैं कंफ्यूज हो गया। I forget the text and my usual intonations. मैं एकदम से भूल गया कि मुझे क्या बोलना है और क्या करना था। I stopped, मैं रुक गया। There was nothing for it but to go back to my old method of acting. मेरे पास कुछ नहीं बचा था सिवाय एक चीज़ के कि मैं जो पुराना मेथड है वही अपना लूँ, क्योंकि इस नए मेथड में मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। लेकिन ये जो नया मेथड था इसका इम्प्रोवाइजेशन वाला, ये सबसे बेस्ट मेथड होता है। मोस्टली जो अच्छे actor हैं वो यही करते हैं और यही करके उनका जो सीन है वो बहुत ही बढ़िया होता है। लेकिन वो बहुत ही बहुत मुश्किल होता है, आसान नहीं होता। इसलिए इसने बोला कि मैं वहाँ दोबारा वो करने लग गया।
I did not control my methods rather they control me. मतलब मैं, एक होता है ना, एक आपको दिमाग कंट्रोल कर रहा है और आप दिमाग को कंट्रोल कर रहे हो। तो कहा जाता है कि अगर दिमाग आपको कंट्रोल कर रहा है तो आप बहुत मुसीबत में आ जाओगे, अगर आप दिमाग को कंट्रोल कर रहे हो तो आपसे महान आदमी कोई नहीं बनेगा। वैसे ही acting में होता है, अगर आपके मेथड्स आपको कंट्रोल कर रहे हैं तो आपका बेड़ा गर्क है, और अगर आप अपने मेथड्स को कंट्रोल कर रहे हो तो आप महान स्टार बन जाओगे। अब ये पांचवा जो इसका वर्स है ये पढ़ेंगे, इसके बाद जो अगला है वो फर्स्ट, फर्स्ट चैप्टर के ही अगले पार्ट में आ जाएगा। ये मैंने सोचा था ये बुक एक मंथ में कंप्लीट हो जाएगी, बट इसमें शायद तीन मंथ्स लग जाएं, क्योंकि इसमें सारी इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है, मैं कुछ भी नहीं छोड़ सकता, इसीलिए मैं छोटा-छोटा करके समझा रहा हूँ। और हो सकता है आज की वीडियो आपको थोड़ी बोरिंग लग रही हो, क्योंकि इसमें स्टार्टिंग अभी इंट्रोड्यूस करवाया है करेक्टर्स का, लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आगे आगे जा करके आपको बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि इसमें सारे चैप्टर इमेजिनेशन, इमेजिनेशन को दे-, लेकर के, आपकी, अ, इम्प्रोवाइजेशन, आपका स्टेज पर कैसे रहना है, आपका, अ, जो आपका बॉडी मूवमेंट कैसा होना चाहिए, ए टू जेड चीज़ इसमें बताई हुई है, ऐसे ही जैसे इसमें बताई है कि कैसे वो जो कैरेक्टर है वो कंफ्यूज होता है, उसके बाद उसको उसका सॉल्यूशन खुद ही मिल जाता है करते करते, ये सारी चीज़ें इसमें है। तो अब लास्ट वाला पढ़ते हैं, उसके बाद ये वीडियो खत्म हो जाएगी, टेंशन मत लेना। उसके बाद आप ये अगर आप खुद रिहर्स करो तो बहुत अच्छा है, अगर आप प्रैक्टिस करो इसको जितने भी मैंने आपको बताया तो इससे अच्छा कुछ नहीं होगा। और अगर आपको ये पढ़ना है खुद भी तो मुझे आप कमेंट बता देना, मैं आपको पीडीएफ सेंड कर दूंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप उसमें पढ़ना ये पांचों को और इनको प्रैक्टिस करना। भाई साहब ये पूरी बुक में जो लिखा है वो आपने प्रैक्टिस भी कर लिया ना, कोई नहीं रोक सकता आपको, कोई रोक ही नहीं पाएगा acting में। अब चलो पढ़ते हैं। Today's rehearsal brought nothing new, आज की रिहर्सल ने कुछ नहीं लाया। However I become more accustomed to the place where we work, लेकिन मैं थोड़ा सा और ज़्यादा उससे फेमिलियर हो गया, उससे जुड़ गया जब जहाँ मैं काम कर रहा था, एंड टू द प्ले, और जो प्ले हम कर रहे थे उसके साथ भी। At first my method of portraying the Moor could not be harmonised with the Iago of Paul at all. तो ये कह रहा है कि जो मैं मूर का करेक्टर प्ले कर रहा था और जो लेगो का करेक्टर कर रहा था प्ले पॉल, हम दोनों एक दूसरे के साथ तालमेल नहीं बिठा पा रहे थे। Today it seemed as though I actually succeed in fitting our scenes together. आज मुझे लगा कि मैं जो है सीन को थोड़ा बहुत कर पा रहा हूँ पॉल के साथ मिलकर के, मतलब दोनों अपने करेक्टर को धीरे धीरे हम समझ रहे हैं। At any rate I felt the description less sharply, मुझे ऐसा फील हुआ कि अब जो है मैं थोड़ा बहुत सही कर रहा हूँ। अब छठे में क्या है, today our rehearsal was on the big stage. आज की जो हमारे रिहर्सल है वो होने वाली है एक बड़ी स्टेज में, लेकिन नहीं, हमें तो पाँच ही तक पढ़ना था। ये छठा है, ये भी बहुत अच्छा है, ये हम अब नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। हो सकता है मैं इसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ा दूं, अभी मैं फ्राइडे टू मंडे कह रहा था, बीच में शायद मैं थर्सडे भी ऐड कर दूं कि थर्सडे में भी एक वीडियो आएगी, तो जिससे हमारा जो एक चैप्टर है वो एटलीस्ट एक वीक में तो कंप्लीट हो ही जाए, इससे हमारे सिक्सटीन वीक्स में कंप्लीट हो जाएगा।
तो अब नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए अपना क्रिएटिव माइंड चलाते रहिए, क्योंकि हमें काम क्रिएटिव माइंड पे मिलेगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो, आपको ये सीरीज़ भी देखनी हो और आपको, आप चाहते हो कि बिना पता, आपको बिना सर्च करे मिल जाए, तो आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब प्लस में बेल आइकन दबा देना, बेल आइकन जरूर दब-, दबाना, तभी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। जैसे ही मैं ये सीरीज़ डालूंगा, मतलब इस सीरीज़ की अगली वीडियो डालूंगा, आपके पास पिंक करके एक नोटिफिकेशन आएगा ऊपर, उसको खोलना, बिंदास होकर के वीडियो चलाना। कुछ काम वैसे भी आज के टाइम में क्या है, अपना लेटना, बैठना, घूमना, वीडियो देखना, ईयरफोन लगाना, और इसमें आपको पता ही चल जाएगा क्या करना है। उसके बाद आप दोबारा भी वीडियो देख सकते हो और पॉइंट टू पॉइंट जो भी इसमें बताया गया है उसको प्रैक्टिस कर सकते हो। और इससे आप एक जो सबसे इम्पोर्टेंट, जो सबसे अच्छी चीज़ होगी आपके साथ कि आप उस लाइन में, उस डायरेक्शन में घुसने लग जाओगे जो एक actor के लिए सही होती है, जो एक actor के लिए होती है। और जो इंस्टीट्यूट होते हैं वो भी यही सब इसी के जो इसमें लिखा हुआ है उसी से, बल्कि इसमें जो लिखा हुआ है अगर आप खुद पढ़ के करोगे तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा, ज़्यादा मज़ा आएगा। वो लोग कराएंगे तो इसमें कुछ ना कुछ वो मिर्च मसाला भर के दे देंगे आपको, या फिर कुछ कम कर देंगे, क्योंकि एज it is book का वो कराएंगे और सभी लोग actor बन गए तो उनके पास सीखने कौन आएगा, समझ रहे हो। इसीलिए वो थोड़ा सा वैसे ही रखते हैं। आप खुद पढ़ो, करो और कोई नहीं रोक सकता आपको। और साथ में मैं, मैं ऑडिशंस की, हाँ मैं ऑडिशंस के अपडेट भी डालता रहता हूँ। अगर आप मेरा कम्युनिटी टैब देखोगे उसके अंदर मैंने ऑडिशंस के अपडेट्स भी डाले हैं, काफ़ी ऑडिशन हो रहे हैं, फ्रेशर्स के लिए भी हैं, जिसमें आपको acting नहीं भी आती हो लेकिन आपको अंदर से वो फील हो करने का और आप कुछ बड़ा करना चाहते हो या छोटा भी करना चाहते हो acting में, तो आप उनको चेक कर सक-, सकते हो। पोस्ट आती है उनमें आप अपना प्रोफाइल भेजिए, प्रोफाइल में कैसे भेजना है, क्या भेजना है, इसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाई है। अगर आपको ये चाहिए हो तो मेरे को बता देना, मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। तो मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में।